दोस्तो आज मैं आपसे Magic of Thinking Big की समरी से एर करने जा रहा हूँ इस बुक समरी से आप ये Realize करेंगे कि आपकी सफलता में आपकी सोच कितनी अहम भूमी का निभाती है आप जो हैं और जो बनना चाहते हैं इसमें आपकी सोच काफी बड़ी भूमी का निभाती है जो आप Deserve करते हैं उसे हासिल करने में आपकी Thinking ही आपको मदद करेगी वादे बहुत हो चुके तो आप सुरू करें विश्वास करें कि आप सफल हो सकते हैं और आप हो जाएंगे यानि कि Believe You Can and You Will Succeed हर इंसान चाहता है कि उसे जिंदगी का हर ऐसु आराम मिले इसलिए जब आपको यकीन होता है कि आप कोई काम कर सकते हैं तो आपको अपने आप पता चल जाता है कि इसे कैसे किया जा सकता है दड़र विश्वास आपके दिमाग को motivate करता है कि वो आपने लक्षों को पाने का तरीका खोजे और अगर आप यकीन कर लें कि आप सफल हो सकते हैं तो इससे दूसरे भी आप पर विश्वास करने लग जाते हैं आईए इसे एक एक जामपल से समझते हैं एक आदमी टूल एंड डाई कमपनी में काम कर रहा था इस काम से वो ठीठ ठक पैसा कमा लेता था लेकिन वो समतोष्ट नहीं था वो अपनी वाइप और दो बच्चे के साथ एक छोटे से मकान में रह रहा था उनके पास इतना पैसा नहीं था कि एक बड़ा सा घर ले सके या बाकी जवरत्ते पूरी कर सके वो आदमी अपनी जिन्दगी को लेकर दुखी होता गया और अपने परिवार को खुसी ना देने की वज़़से वो परेशान होता रहता था कुछ सालों बाद उसे एक दूसरी जगह जोब का ओफर मिला लेकिन ये जगह उसके घर से काफी दूर था तो उसने सोचा कि उना ट्राई किया जाए जॉब इंटर्व्यू के एक दिन पहले वो कुछ सफल लोगों से मिला जिन्हें वो जानता था उसने खुछ से पूछा कि उन लोगों के पास ऐसा क्या है जो उसके पास नहीं है काफी सोचने के बाद उसने पाया कि उन सब में खुद पर भरोसा था कि वो कुछ कर सकती है अगले दिन वो आदमी पूरी कॉन्फिडेंस के साथ इंटर्व्यू के ले गया और उसने अपने पिछले जॉब से 3500 डॉलर ज्यादा सेलरी की डिमांड की वो इतना सेलरी इसलिए डिमांड कर रहा था क्योंकि उसे खुद पर भरोसा था कि वो इतना सेलरी पाने के योगई है और उसके इस कॉन्फिडेंस की वज़़से उसे वो जॉब मिल गई इसलिए दोस्तों अपने आपको कभी भी सस्ते में ना बेचें अपनी वर्थ पहचन और विश्वास करूं कि आप इससे जादा कर सकते हैं और बन सकते हैं जब आप बना सोचना सुरू करेंगे तो बड़ी सफलता आपको अपने आप मिलेगी नेक्स्ट बहना साइटिक का इलाज कराएं या सफलता की बिमारी है अगर हम लोगों का गहराई से अध्यन करें तो पता चलेगा कि असफल लोगों को दिमाग की एक भयानक बिमारी होती है जिसे आउथर बहना साइटिक यनि कि एक्सक्यूजिस्टिस कहते हैं जो वेक्ति जितना सफल होता है वो उतना ही कम बहाने बनाता है प्रंतु जो वेक्ति कहीं नहीं पहुच पाता उसके पास बहाने थोक में मौजूद रहता है जब आप उनसे पूछते हैं कि क्या हो आप प्रोग्रेस क्यों नहीं कर रहे हैं तो ऐसे बहाने गिनवा देते हैं मेरे साथ हेल्थ समस्या है या फिर मैं काफी एजेट हूँ या फिर मैं उतना इंटेलिजेंट नहीं हूँ जितना होना चाहिए या फिर लास्ट में कहा देंगी कि मैं तो अनलक्की हूँ आए इसे रियल लाइफ एक्जामपल से समस्ते हैं एक training program में एक trainee था जिसका नाम Cecil था और वो 40 साल का था वो manufacture representative का job धून रहा था लेकिन Cecil में confidence की कमी थी क्योंकि उसे लगता था कि वो काफी agent हो चुका है इस job के लिए बाद में इसी training के दौरान author ने Cecil से पूछा कि क्या उसे पता है कि आदमी का productive life कभी start होती है और कभी start हो उम्र का बहना साइटिक ततकाल खत्म हो गया उसे महसूस हुआ कि अभी तो वो अपनी productive wage के सिर्फ 40% पर ही पहुचा है और इसके बापजुद वो आगे बढ़ने से घवरा रहा है इसलिए दोस्तों कभी भी दिवा सपन ना देखें अपने मानसी कुर्जा को ऐसे सपने मे जाया ना करें जिसमें बिना महनत के सफलता हासिल की जा सकती हो हम किसमत के सारे सफल नहीं होते सफलता उन चीज़ों को करने से आती है और उन सी धानतों में महारती बनने से मिलती है जो सफलता में सहायक होते है परमोशन जीत लाइप की अच्छी चीज़ों में किसमत का सह किसमत से यह चीज़ें नहीं मिला करती इसके वजह आप अपने आप में ऐसे गुन विक्सित करें कि आप सचमुच में एक वीजेता बन जाए नमबर थ्री विश्वास जगाएं और डर भगाएं यानि कि बिल्ड कॉन्फिडेंस एंड डिस्ट्रॉआए फियर कुछ लोगों ज़्यादा तर यंग वाइस थे और इनमें से कुछ को पानी की गहराई से डर लगता था इनके ट्रेनिंग के लिए स्विमिंग कलास आयुजित की गई इस ट्रेनिंग के लिए उन्हें छे पिट उचे स्टेंट से आठ फिट गहरे पानी में जंप मारने को बोला गया पर पानी में जंप मारने की किसी की हिम्मत नहीं हुई आफिसर को एक आइडिया आजाया उसने एक रिकूरूट को वाटर पोल में धक्का दे दिया वह किसी तरह से स्ट्रगल करता हुआ पानी के उपर आया तो आफिसर ने उससे पूछा कि क्या वो ट्रेनिंग कंटिन्यू कर करती है कि काम करने से डरदूर होता है और एक्सन ही फियर का इलाज है नेक्स्ट बड़ा सोचें यानि की हाउ टू ठिंक बिग सफलता इंच या पॉंट के हिसाब से नहीं ना पा जाता है और नहीं इसे कॉलेज की डिग्रियां से और आपके फैमली बैक्ग्राउंड से न कारपार करने के बाद जब अपने अमीर दोस्तों से मिलने जा रहा था तो उसने देखा कि एक लड़का उसकी कार को बड़े गौर से देख रहा था जब अमीर आदमी उस लड़के को देखकर मुस्कुराया तो लड़के ने उसे कहा कि आपकी कार जबरदस्त है इस पर अम लड़के का जवाब सुनकर वो आदमी हैरान रहे गया, उस लड़के ने कहा नहीं, बलकि ये सोच रहा हूं कि मैं आपके भाई की तरह अमीर कैसे बन सकता हूं, इसलिए दोस्तों वर्तमान में चीजे कैसी है, ये देखने की वजाई ये देखें कि भविस्य में कैसी हो सकती कलपना सेलता से हर चीज ज़्यादा कीमती बन जाती है, बड़ा चिंतक हमेशा इस बात की कलपना कर लेता है कि भविस्य में क्या किया जा सकता है, वो केवल वर्तमान में नहीं उलजा रहता, नेक्स्ट, क्रियेटिवली कैसे सोचे, क्रियेटिव थिंकिंग का अर्थ है कि किसी काम को करने का इंप्रूब्ड तरीका खोजना, आपकी सफलता इस बात में छुपी होती है कि आप चीजों को बहतर तरीके से करने के उपाय किस तरह से खोजते हैं, फिर चाए वो सफलता घर में हो, या काम धंदे में, या फिर समाज में, आइए इसे एक एक जामपल स संदी, आउथर की जो रिक्वार्मेंट थी, उसके हिसाब से उसने प्लान अपने सब्दों के माधिम से मुह जवानी समझाया, लेकिन आउथर को कुछ समझ नहीं आया, सेल्समें ने उसे टेक्स ओप्षन, सोसल सिक्यूरिटी के बारे में बताया, और बाकी टेकनिकल सुनने के बाद आउथर और भी कनफ्यूज हो गया, इसलिए आउथर ने सेल्समें को प्लान लेने से मना कर दिया, अब दूसरे सेल्समें की बारी आई, उसने एक अलग सहली का इस्तिमाल किया, उसने सारी डिटेल को बड़े इंट्रेस्टिंग और क्रियेटी वे में एक आउथर को बताया, आउथर को दूसरे सेल्समें का परपोजल बड़ी आसानी से समझ आ गया, इसलिए आउथर ने उसी टाइम एंसोरेंस ले लिया, इसलिए दोस्तों अपने थौट्स को फ्रीडम दे, इंपॉसिबल वर्ड अपने डिक्सनरी से निकाल दे, नए नए अलग अपनी पहचान बना है, नेक्स्ट, जैसा सोचोगे वैसा बनोगी, आप क्या सोचते हैं, इससे तय होता है कि आप कैसा काम करते हैं, आप क्या करते हैं, इससे तय होता है कि दूसरे आपके साथ कैसा वहवार करते हैं, इसलिए महत्पुर्ण दिखें, इससे खुद क तो महत्तपुर्ण समझने में मदद मिलती है व्यक्तित बोलता है. आप कैसे दिखते हैं इससे आपकी छवी कुल सुनिश्चित कर लें कि आपके बाहरी व्यक्तित उसे आप के बारे में सकारत्मक छवी ही बने इसलिए घर से चलते समय यहardan proud استas आते हैं वैसा आप दिख रहे हैं आये से एक्जामपल से समझते हैं इट उठाने वाले से यह सवाल पूछा गया कि तुम क्या कर रहे हो तो पहला इट जमाने वाले ने कहा कि इट जमा रहा हूं दूसरे ने जवाब दिया कि 10 डॉलर प्रती घंटा कमा रहा हूं और तीसरे जवाब दिया कि मैं दुनिया का सबसे महान गिर्जागर बना रहा हूं। पहले दोनों इर जमाने वाले जिन्दगी भर वही काम करता रह गया। क्योंकि उसमें भविश्य दरिश्टी नहीं थी, वे अपने काम को सम्मान नहीं करते थे। लेकिन तिसरा कारिगर जिस ने कहा था कि वो महान गिर्जागर बना रहा है, वो एक सामदार आर्टिटेक बन गया। और लाइफ में आगे बढ़ गया। क्योंकि इंसान की सोच उसके परगती का आधार है। काम के बारे में आपके क्या सोच हैं, उससे आपके बारे में बहुत कुछ पता चलता है। और यह भी पता चलता है कि आप में ज़्यादा बड़ी जिम्मेदारी उठाने की छंता है या नहीं। तो आप जो खुद के बारे में सोचते हैं, वही आपकी image बन जाती है, जो हम अपने बारे में सोचते हैं, वो हमारे लिए एक motivational tool बन जाता है, जो हमें exactly वही person बनने महल करता है, इसलिए सोचो और बनो, next, अपने माहाल को सुधारें और first class बने, यनि कि manage your environment, go first class, पैसा बचाने के चक्कर में एक आदमी ने महीनों तक एक घटिया होटल में खाना खाया, जगा साप सुत्री नहीं थी और खाना भी अच्छा नहीं था, और service का तो बुरा हाल था, लेकिन पैसे बचाने के लिए वो आदमी बिना किसी सिकायत किये, चुप चाप खा लेता था एक दिन उसका दोस्त जबरदस्ती एक बढ़या रेस्टोरेंट में लेकी गया, वहाँ पर उनके दोस्त ने लंच ओडर किया, तो उस आदमी ने भी सेम ओडर कर दिया, उसके बाद जो हुआ, उसे देखकर वो आदमी हैरान रह गया, उसके सामने बढ़या खाना परोसा ग लिया था, फर्स्ट क्लास बनने के लिए पहले आपको फर्स्ट क्लास की तरफ भी हेप करना पड़ेगा, हमें लाइप में खुद को इंज्वाय करने से रोकना नहीं चाहिए, फर्स्ट क्लास का मतलब है बेस्ट और यही हम बनना चाहते हैं, नेक्स्ट, लोगों के बारे नहीं हो या नहीं हो पर वह मेरे लिए महतपूर्ण है, इसलिए मुझे उसे करीब से जानना चाहिए, इसलिए दोस्तों हमें गुड रिलेसंशिप में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है कि हम दूसरों के साथ एक काइंड और फेंडली वे में ब लेहिंद